हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप लोग आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो है navy AA ssr की लास्ट टेन डेज में कैसे प्रिपरेशन करो सो that आप लोग का जो स्कोर है वो सिक्सटी प्लस इजीली हो जाए, ठीक है। तो सिंपली इस वीडियो को हम लोग जो है स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखना एंड इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को पता है इस वीडियो को अभी जो देखने वाले स्टूडेंट है वो बहुत कम है, लगभग टेन थाउजेंड स्टूडेंट का एडमिट कार्ड आया है वो ही देखेंगे, ठीक है। आप लोग चाहो तो इस वीडियो को नेक्स्ट इंटेक के लिए भी देख सकते हो। क्यों देख सकते हो वो आप लोगों को मैं बताता हूँ कि इधर आप लोग केवल मैं टेन डेज का स्ट्रेटेजी नहीं बताऊंगा, आप लोग को ये भी बताऊंगी कि आप लोग स्कोर कैसे निकाल सकते हो हर सेक्शन में से, ठीक है। चलिए सिंपली वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। पहले हम लोग बात करते हैं लास्ट टेन डेज में आप लोग का स्ट्रेटेजी प्लान क्या होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इनिशियल लेवल पे चलेंगे कि आप लोग का कितने नंबर का पेपर होता है। जब हम लोग पेपर की बात करते हैं तो हंड्रेड नंबर का पेपर होता है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो आप लोग के इंग्लिश के आते हैं इसमें, ओके, और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आप लोग के जो है साइंस के आते हैं, ठीक है। तो इसमें आप लोग का physics, chemistry and biology mix होता है, जिसमें अप्रोक्सीमेट आप लोग के सेवनटीन क्वेश्चन जो है फिजिक्स के होते हैं और बाकी क्वेश्चन बोले तो बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री के होते हैं, ठीक है। एंड ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो आप लोग के मैथमेटिक्स से आते हैं एंड ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो आप लोग के reasoning, static GK, current affairs and last जो आप लोगों का आता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ठीक है, एंड इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटी, इसके आते हैं, ठीक है। अगर हम लोग वेटेज की बात करते हैं तो आप लोगों का जो रीजनिंग है, ठीक है, इधर से आप लोग इजीली चौदह से पंद्रह नंबर निकाल सकते हो, ठीक है। तो रीजनिंग के जो क्वेश्चन होते हैं वो चौदह से पंद्रह क्वेश्चन जो है रीजनिंग के पाए जाते हैं, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन बैठते हैं वो आप लोग स्टैटिक जीके, current affair, history, geography, economics और पॉलिटी। अगर हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, पॉलिटी की बात करते हैं तो इधर आप लोग के जो क्वेश्चन आते हैं वो तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन ही मिलेंगे आप लोग को, समझ आया कि नहीं। ऐसे ही हम लोग करंट की बात करते हैं, स्टैटिक जीके की बात करते हैं, तो जो करंट में आप लोग को चल रहा है, जैसे कोई भी कंट्री आप लोगों का है वो हाईलाइट हुआ, गॉट इट, जैसे कि न्यूज में आप लोगों का बार बार आ रहा है, तो उसका करेंसी, कैपिटल, ठीक है, या फिर उसमें कोई ऑर्गेनाइजेशन का आप लोगों का हेडक्वार्टर दे रखा है तो वो पूछ लिया जाएगा, समझ पा रहे हो कि नहीं। या फिर जैसे कि अगर आरबीआई आप लोगों का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो अभी आप लोगों का जो है किसमें रहा है, न्यूज में रहा है, ठीक है, तो इससे पूछ लिया जाएगा आप लोगों का। क्या पूछा जाएगा भैया, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, गॉट इट। तो इस टाइप क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। जैसे आप लोग का जो भी एक्सरसाइज होते हैं, डिफेंस एक्सरसाइज, ठीक है, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिफेंस का पेपर है, वो तो आप लोगों को पूछा जाएगा, समझ आया कि नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग मैथमेटिक्स की, ठीक है। तो सेम मैथमेटिक्स में आप लोग के क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि आप लोग का डेफिनेट इंटीग्रल्स हो गया, इंटीग्रल्स हो गया, डिफरेंशिएशन हो गया, मतलब कैलकुलस का पार्ट अच्छा खासा होता है। कैलकुलस कर जाओगे तो आराम से दस से ऊपर नंबर निकाल सकते हो, समझ आया कि नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग साइंस। साइंस में आप लोग का मोस्ट ऑफ द पोर्शन जो रहता है वो फिजिक्स का रहता है। तो अगर आप लोग एक्स ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे हो देन इजीली इस पेपर को क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। कोई भी आप लोग का एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना है, समझ आया कि नहीं, ओके।
चलिए अब हम लोग बात करते हैं, धीरे धीरे बात करते हैं कि आप लोग नंबर कैसे निकाल सकते हो, ठीक है। अब पहले हम लोग बात करते हैं इंग्लिश की, ठीक है। अब एक चीज और बता देता हूं पहले कि आप लोग का इसमें सेक्शनल कट ऑफ भी पाया जाता है। अगर हम लोग ऑनलाइन पेपर की बात करते हैं तो ऑनलाइन पेपर में जो सेक्शनल कट ऑफ रहता था, डबल ए की बात करें या आप लोग हम लोग एसएसआर की बात करें तो आप लोगों का जो सेक्शनल कट ऑफ था वो इक्वल टू फोर, ठीक है, या फिर less than sorry greater than four, ये होता था आप लोग का कट ऑफ। मतलब कि चार नंबर मिनिमम हर सेक्शन में आप लोगों को चाहिए। ओके, ओवरऑल जो भी कट ऑफ गया वो आप लोगों को पता चल जाता है, समझ आया कि नहीं। चलो अब बात करते हैं हम लोग इंग्लिश की। ओके, इंग्लिश में आप लोग कैसे नंबर निकाल सकते हो। जब हम लोग बात करते हैं इंग्लिश की तो इसमें चार नंबर का पैसेज आता है और पैसेज आप लोगों को पता है कि चार नंबर के चार नंबर आप लोग निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो, देखो पैसेज करने का एक शॉर्ट ट्रिक आप लोगों को बता देता हूँ फटाफट से, ठीक है। अगर आप लोगों को पैसेज करना है सॉल्व, ठीक है, उधर आप लोग को ऑफलाइन पेपर मिलेगा, मतलब पेपर पे पेपर मिलेगा आप लोगों को, गॉट इट, कोई भी ऑनलाइन पेपर नहीं होने वाला, समझ आया कि नहीं। तो अगर हम लोग पैसेज की बात करते हैं तो उसमें आप लोगों को क्या करना है, सिंपली पहले क्वेश्चन पढ़ो, देन आप लोग उस पैसेज में उस क्वेश्चन का आंसर निकालो, ठीक है। अगर आप लोग जो है पहले पूरा पैसेज पढ़ोगे, देन क्वेश्चन पढ़ोगे, फिर आप लोग आंसर ढूंढोगे, उसमें आप लोग का ज्यादा टाइम जाएगा, क्योंकि टाइम भी बचाना, क्योंकि एक घंटा पूरा आप लोगों को सौ क्वेश्चन के लिए मिलेगा, इधर अलग अलग टाइम नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो ये एक और प्रॉब्लम हो जाती है, इससे आप लोग का स्कोर डाउन हो जाता है, क्योंकि एक ही चीज में आप लोग लगे रह जाते हो, समझ आए कि नहीं। चार नंबर पैसेज के निकाल सकते हो। अब दो आप लोग के एक्टिव पैसिव आते हैं और दो आप लोग के जो है प्रीपोजिशंस, प्रीपोजिशंस आते हैं, मतलब कि आप लोग के आठ नंबर तो इधर ही निकाल लिया आप लोगों ने ओवरऑल, समझ आया कि नहीं। फिर आप लोग का वोकेब वगैरह आता है, ठीक है, स्पेलिंग एरर के दो क्वेश्चन बन जाते हैं लगभग। तो अगर अब मैं देखूं तो दस नंबर आप लोग जो है केवल ऐसे ही निकाल पा रहे हो दो चैप्टर करने के बाद। जो मैंने आप लोगों को इंग्लिश के लिए बताया था, ठीक है, जो स्ट्रेटजी प्लान बताया था एक्सप्रो के लिए, सेम उसको अगर आप लोग इधर फॉलो करते हो तो इधर भी आप लोग तेरह चौदह नंबर आराम से ला सकते हो पच्चीस में से। अब हम लोग फिजिक्स की बात करते हैं तो फिजिक्स में सिंपल सी बात है, आप लोगों को जो मेन चैप्टर है जैसे यूनिट एंड डायमेंशन हो गया, ओके, वन डी मोशन हो गया आप लोगों का, ओके, जो टू द पॉइंट क्वेश्चंस होते हैं उसी टाइप के आप लोग क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि उधर जो आप लोग का ऑफलाइन पेपर मिलेगा वो नया पेपर नहीं होगा, वो पुराने पेपर पहले से बन के रखे रहते हैं, ठीक है, उन्हीं पेपर को वो करा लेते हैं, ठीक है। तो पेपर इतना सिंपल होगा कि आप लोग पहचान भी नहीं सकते, अगर अच्छा खासा प्रैक्टिस कर रखे हो तो इजीली आप लोग कर सकते हो, गॉट इट। तो अब ये तो मैंने बता दिया आप लोग जो है इंग्लिश, ठीक है, साइंस या मैथमेटिक्स या फिर आप लोग जो है रीजनिंग वाले सेक्शन में कैसे अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। अब बताते हैं एक और चीज, आप लोग जो है डेली के प्रैक्टिस सेट लगाओ फटाफट से, ठीक है, तीन प्रैक्टिस सेट एटलीस्ट डेली लगाओ तो आप लोग दस दिन में तीस प्रैक्टिस सेट लगा लोगे, ठीक है। अब प्रैक्टिस सेट आप लोगों को कैसे लगाने, अब एक चीज और है इधर कि आप लोग का एक्स ग्रुप का पेपर भी आने वाला है, ठीक है। अगर छह तारीख या छह जुलाई का आप लोग का पेपर है Navy का, ठीक है, तो बारह का आप लोग का किसका है भैया, एक्स ग्रुप का, मतलब छह दिन मिलेंगे एक्स ग्रुप के लिए, तो दोनों को एक साथ लेके चलना है आप लोगों को, समझ आया कि नहीं। तो सिंपली क्या करना है भैया, प्रैक्टिस सेट लगाओ फटाफट से, तीन प्रैक्टिस सेट पर डे के लगाने आप लोगों को, और तीन प्रैक्टिस सेट मैंने बता दिया कैसे आप लोग लगाते हो कि पहले प्रैक्टिस सेट लगाओ, जो क्वेश्चन गलत हुआ उसका कॉन्सेप्ट रिवाइज करो, ठीक है, एंड then practice set अगला लगाओ, गॉट इट। तो लगभग आप लोगों को जो है डेढ़ घंटा या फिर दो घंटे लगेंगे एक प्रैक्टिस सेट को लगाने में, मतलब एक घंटा तो आप लोग लगा लोगे और एक घंटा आप लोगों को लगभग या आधा घंटा या एक घंटा लगेगा आप लोगों को रीचेक करने के लिए कौन सा क्वेश्चन गलत हो गया उस कॉन्सेप्ट को रिवाइज करने के लिए, समझ आया कि नहीं। तो बाकी ये कर सकते हो जिससे कि आप लोग का स्कोर और ज्यादा बूस्ट अप हो जाएगा। ओके, एक आप लोग का प्लस पॉइंट क्या बनता है, अगर आप लोग को उधर बता दिया जाए कि आप लोग का जो नेगेटिव मार्किंग है वो नहीं दे रखी है, देन आप लोगों के ऊपर से जो प्रेशर है वो हट जाएगा, क्योंकि आप लोग फ्रीली क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। समझ आया कि नहीं? ओके, तो फ्रीली आप लोग जो है क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाओगे अगर नेगेटिव मार्किंग उधर नहीं होती है, क्योंकि एक तो आप लोग जो आंसर कर रहे हो वो तो सही का सही है, ठीक है, जो गलत कर रहे हो उसका आप लोगों का कोई भी मार्क्स नहीं काटा जा रहा, ठीक है। अब बात करते हैं आप लोगों का कट ऑफ जो है कितना रह सकता है। ओके, तो चलो भैया कट ऑफ की बात कर लेते हैं। हंड्रेड नंबर का पेपर होता है आप लोग का, लगभग कितने स्टूडेंट बैठे हुए हैं, आठ हजार स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ठीक है। इन आठ हजार स्टूडेंट में से उन्हें कितने चाहिए, वो तीन हजार स्टूडेंट चाहिए उन्हें, ठीक है। कितने उन्हें बाहर निकालने हैं, लगभग पांच हजार स्टूडेंट को बाहर निकालना है, ठीक है। अगर मैं बात करूं पांच हजार स्टूडेंट को उन्हें बाहर निकालना है, और पांच हजार स्टूडेंट में क्या क्या चीज आती है आप लोग, एक तो रिटर्न आता है, फिर आप लोग का पीएफटी आता है, ठीक है, फिर आप लोग का मेडिकल आता है, ठीक है। तो मेडिकल को हम लोग इधर हटा देते हैं, क्यों हटा देते हैं, क्योंकि जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो ऑलरेडी उनने इंक्रीज कर दिया मेरिट में, ठीक है। तो जो मेडिकल होगा आप लोग का इनिशियल काम है उधर वो हट जाएंगे, तो मेडिकल को हम लोग इधर से हटा देते हैं। तो फैक्टर दो बचे, एक तो रिटर्न, एक हम लोग का पीएफटी बचा है, ठीक है। तो इन दो फैक्टर से हम लोग को पता चलेगा कितने उनको पांच हजार स्टूडेंट निकालने इन दो फैक्टर पर, गॉट इट। मतलब इसका मतलब क्या हो गया, एक तो आप लोग का पीएफटी हो गया और एक आप लोग का रिटर्न हो गया। और जब हम लोग बात करते हैं पीएफटी की, ठीक है, आप लोग का Navy है, Navy कभी भी, ठीक है, पिछली बार भी आप लोग का पीएफटी हुआ था तब भी रनिंग कराया था, इस बार भी रनिंग कराया, ठीक है। और जो स्टूडेंट है वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं है रनिंग के लिए, मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट रहेंगे, क्यों नहीं है, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि पेपर अभी नहीं होगा और अचानक से Navy ने क्या किया कि एडमिट कार्ड दे दिया, ठीक है। तो अगर हम लोग हर बार रेशियो निकालते हैं, ठीक है, तो अराउंड जो है फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट रनिंग में निकल जाता है। तो इसको फिफ्टी परसेंट को हम लोग केवल पैंतीस से चालीस परसेंट ही रख रहे हैं, ठीक है। तो मतलब केवल साठ परसेंट स्टूडेंट जो है आप लोगों का रनिंग के बाद बचेगा, ठीक है। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं कि पेपर में एक भी स्टूडेंट को नहीं निकालने हैं, ठीक है, ओवरऑल रनिंग में ले रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करते हैं एट थाउजेंड का सिक्सटी परसेंट निकालते हैं ये फटाफट से, ठीक है। तो ये हम लोगों ने सिक्सटी परसेंट निकाला, तो ये आप लोग का लगभग कितना आ जाएगा, अड़तालीस सौ आ गया, ठीक है। अड़तालीस सौ बच्चे आप लोग रनिंग में ही निकल, सॉरी बचेंगे रनिंग के बाद, समझ आया कि नहीं। अब कितने बच्चे बचे, अड़तालीस सौ बच्चे बचे रनिंग के बाद, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, आप लोग का पुशअप्स होता है, ठीक है, एंड सेटअप्स होता है, सॉरी स्क्वाट्स होता है, ओके। तो अगर हम लोग Navy की बात करते हैं, Navy को एकदम परफेक्शन चाहिए, ठीक है। ये डबल बार नहीं कराएंगे आप लोग को, दूसरा मौका नहीं देंगे एयरफोर्स की तरह, ठीक है। तो इधर भी कुछ बच्चे निकलेंगे, ठीक है। ओवरऑल अगर हम लोग बात करते हैं तो जो बच्चे बचेंगे वो हम लोग के पास लगभग पैंतीस सौ बच्चे बचेंगे, समझ आया कि नहीं, ओके। अब उन्हें कई कितने चाहिए मेरिट लिस्ट में, तीन हजार स्टूडेंट, बचे कितने, पैंतीस सौ, ठीक है। अगर इस पैंतीस सौ को हम लोग चार हजार भी मान लें तो उनके पास जो है एक्स्ट्रा जो स्टूडेंट है वो केवल थाउजेंड स्टूडेंट है, जब पेपर में एक भी नहीं निकाला गया, ठीक है। इसका मतलब समझ रहे हो, रिटर्न में कोई भी नहीं निकलेगा। रिटर्न का कट ऑफ ये मान सकते हो, बस रिटर्न को कर दो, सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। गोल्डन चांस था, ठीक है। अगर इधर भी नौकरी नहीं ले पा रहे हो तो कोई फायदा नहीं है, ठीक है। बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा गोल्डन चांस आप लोग को मिला है कि पेपर देने की आप लोग को कोई जरूरत नहीं है एक प्रकार से, ठीक है। अगर आप लोग नॉर्मली सिंपल सी बात है कि आप लोग का अप्रैल में एयरफोर्स का पेपर होने वाला है, जो Navy देगा वो एयरफोर्स दे रहा होगा, और एयरफोर्स आप लोग जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रखे होगे क्योंकि आप लोग का अप्रैल में होने वाला था। अब आप लोग का प्रिपरेशन छूटा होगा, अब लास्ट के टेन डेज में आप लोग को क्या करना है, प्रैक्टिस सेट लगाने हैं जितने लगा सकते हो, गॉट it. और इजीली आप लोग जो है स्कोर कर सकते हो प्रैक्टिस सेट लगाने के बाद फोर्टी टू फिफ्टी, समझ आया कि नहीं, ओके। एंड सिंपली आप लोग को जो है फोर्टी टू फिफ्टी स्कोर करोगे बहुत है यार। अगर इधर आप लोग जो है बीस से पच्चीस स्कोर भी कर देते हो तब भी आप लोग जो है क्वालिफाई कर पाओगे, समझ आया कि नहीं, ओके। बाकी अपना स्कोर जो है एटलीस्ट फोर्टी टू फिफ्टी लेके चलना, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं जो कुछ स्टेट है, ठीक है, जिसका कट ऑफ ऑनलाइन में कम जाता था, ठीक है, तो वो ध्यान में रखना आप लोग का कम ही जाएगा, ओके। जिसका ऑनलाइन में ज्यादा जाता था, जैसे यूपी की बात करें तो पैंतालीस चालीस जाता था, हरियाणा की बात करें तो पचपन साठ जाता था, ठीक है, तो ध्यान में रखना, ओके। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपना पेपर करना। बाकी मेरे को जो लगता है उधर आप लोग का एक तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा जहां तक लगता है, ठीक है, क्योंकि ऑफलाइन पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं दी जाती है। बाकी देखते हैं वो क्या डिसाइड करते हैं, वो आप लोगों को पता चल जाएगा। एंड सेकंड आप लोगों को मैंने बताया था कि जो रिटर्न है उसमें रिटर्न में किसी को भी बाहर नहीं करेंगे, रिटर्न के बाद सबको पीएफटी देने देंगे, ठीक है। तो देखते हैं ये आप लोगों का पॉसिबल हो पाता है या नहीं हो पाता है, वो हम लोग जो है तभी देखेंगे, ओके। बाकी आप लोगों को सारी चीजें मैंने समझा दी हैं, ठीक है, आप लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है पेपर के लिए, ओके। बाकी अपना प्रिपरेशन बेस्ट रखो, ठीक है, डेली रनिंग करो, पुशअप्स मारो डेली, ठीक है, एंड स्क्वाट्स मारो फटाफट, ठीक है, पूरा फुल प्रैक्टिस होके जाओ, ठीक है। आप लोग के पास मौका है कि रनिंग मार के आप लोग जो है नौकरी ले सकते हो, पेपर देने की कोई नीड नहीं है इस बार लगभग, समझ रहे हो, इतना प्रैक्टिस नहीं करना आप लोगों को, समझ आया कि नहीं। चलो भैया ये तो बात होगी आप लोग की ये। बाकी मैं आप लोगों को एक लास्ट चीज और बता देता हूँ, अपने रिव्यू जो है आप लोग शेयर कर देना, ठीक है। जब भी आप लोग का पेपर हो, सो डैट मैं रिव्यू आप लोग के इस चैनल पर डालता रहूंगा और बाकी स्टूडेंट को हेल्प होती रहेगी, ठीक है। रिव्यू के लिए क्या करना है, telegram channel ज्वाइन कर लो एंड पर्सनली मेरे को मैसेज कर देना, अभी बता देना आप लोग का कब है पेपर, समझ आया कि नहीं। एंड सेकंड चाहो तो आप लोग जो है व्हाट्सअप पर भी मैसेज कर सकते हो, ये व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, ओके। तो अपना नाम, आप लोग का कब जो है पेपर है, ठीक है, बता देना कितनी जुलाई को पेपर है। सेकंड आप लोग का कहाँ पेपर है, ठीक है। तो ये तीनों चीज आप लोग फटाफट कमेंट कर देना अगर लास्ट तक वीडियो देखे हो, ठीक है, नहीं देखे हो तो देख लेना पूरी, और बाकी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, जितने भी स्टूडेंट का एडमिट कार्ड आया है उनके पास इंफॉर्मेशन करेक्ट पहुंचनी चाहिए, समझ आया कि नहीं। ये देखो टेलीग्राम है हम लोग का DEFENCE COMPETITION FALL, इसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोगों का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और डायरेक्ट सर्च करोगे तब भी आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को बहुत ज्यादा डिमांड आ रहा था, इसलिए मैंने वीडियो आप लोगों के लिए एक क्लियर वे में एक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन के साथ आप लोगों के लिए बना दिया है, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।